हे गाइस, आज हम दुनिया की सबसे बड़ी अखंड मूर्ति के रहस का पता लगाने जा रहे हैं गोंतेश्वर नामक यह प्राचीन सन्रचना एक हजार साल से भी पहले बनाई गई थी यह एक ठोश चटान से बनी है यह ऐसे समय में कैसे बनाया गया जबकि इतिहासकार दावा करती हैं कि कोई उन्न तकनीक नहीं थी क्या सिर्फ आदि मौजारों और तकनीकों से इतनी बड़ी सन्रचना को पहाडी की चोटी पर ले जाना संभव है यह प्रतिमा लगभग 57 फीट लंबी है आधार पर लगभग 40 फीट चोड़ी है और इसका वजन 1000 तन से अधिक है यह 2 मिलियन पाउंड्स की ठोश चटान है तो सवाल यह है कि इसे पहाडी की चोटी पर कैसे पहुचाया गया जो जमीन से 400 फीट से अधिक है विशेशग्य इस प्रश्ण का उतर नहीं दे पा रहे हैं लेकिन कुछ लोगों ने अनुमान लगाया है कि पत्थर पहले से ही पहाडी पर उपलब्द था यदि यह चटान पहले से ही होती तो मूर्तिकारों को बस मूर्ति को तराशना पड़ता परिवहन की आवशक्ता नहीं थी क्या यह संभव है कि इस मूर्तिकों तराशने से पहले यह चटान प्राकरतिक रूप से मौजूद थी नहीं, विशेशग्य पुष्टी करते हैं कि यह मूर्ति सफेद ग्रिनाइट से बनी है एक ऐसी सामगरी जो पहाड़ी पर बाकी चटानों से अलग है वास्तव में पहाड़ी पर या आसपास के छेतर में कहीं भी सफेद ग्रिनाइट नहीं है आप प्रतिमा और मंदिर को बनाने वाली बाकी चटानों के बीच रंग में विपरीता देख सकते है तो एक मात्र संभावना यह है कि इस मूर्ति या एक पूरे स्लैब को जमीन से पहाड़ी तक ले जाया गया था मान लीजिए कि उन्होंने मूर्ति को पहाड़ी तक पहुचाया ना कि एक अधूरा स्लैब क्योंकि ओरिजिनल चटान का वजन खुदिवी मूर्ति से लगभक दो गुना होगा कुछ इतिहासकारों ने तर्क दिया है कि इस मूर्ति को शीष पर ले जाने के लिए हातियों का इस्तिमाल किया गया था एक हाति अधिक तम 660 पौंट्स का बजन उठा सकता है प्रतिमा को स्थानांतरित करने के लिए कुल 3000 हातियों की अवश्यक्ता होगी लेकिन आप 3000 हातियों को एक पंक्ती में कैसे बांदेंगे और उन्हें 57 फीट लंबी वस्तू से कैसे बांदेंगे क्योंकि यह संभव नहीं है तो मूर्ति को पहाड़ी की चोड़ी पर कैसे ले जाया गया शायद मूर्ति को करीब से देखने पर हमें कुछ सुराग मिल सके यह प्रतिमा बहुत ही रोचक चीज़ों के लिए प्रसिद्ध है इसमें कोई मानुवेत्रिटी नहीं है यदि आप बीच में रेखा खीचते हैं तो यह पूरी तरह से सेमेट्रिक है उपर से नीचे तक 57 फीट की पूरी उचाई में क्या ऐसी समरूपता मशीनों की सहायता के बिना संभव है हम जानते हैं कि भारत मूर्तियों की भूमी है और हम दुनिया के किसी भी तेश के तुल्ला में लाखो अधिकत बुद्नकाशी पा सकते हैं लेकिन यह मूर्ति अपने विशाल आकार के कारण काफी अलग है लेकिन फिर भी इस मूर्ति में हम छोटे से छोटे विवरण को भी देख सकते हैं उधारल के लिए आप उसकी नाक और होटों के बीच इस खाचे को देख सकते हैं सभी मनिश्यों के चेहरे की यह सनचना होती है लेकिन फिर भी अधिकांश मूर्तिया इस विशेष्टा को नहीं दिखाती हैं यहां तक कि Statue of Liberty में भी यह विशेष्टा नहीं है लेकिन यह एक हजार साल पुरानी इस मूर्ति पर खुदी हुई है यह विशेष्टाएं नगन आखों को दिखाई नहीं देती हैं वेकेवल तभी दिखाई देती हैं जब आप अपने कैमरे से जूम इन करती हैं यह वास्तम में कुछ असाधारण दिखाता है ऐसी खरोच जो मूर्ति के चहरे पर जानबूच कर खुदी हुई है यह चरण का परिणाम नहीं है मैं आपको एक मिनिट में चरण भी दिखाऊंगा यह खरोचे क्यों बनाई गई क्योंकि यह प्रतीमा बाहुबली का प्रतिनिधित्व करती है एक राजकुमार जिसने अपने ही भाई से लड़ाई की थी प्राचीन क्रंथों में उलेक है कि बाहुबली के अपने खड़े होने के मुद्रा में अपना ध्यान शुरू करने से ठीक पहले दोनों भाईयों ने आपस में युद्ध किया और घायल हो गए प्राचीन बिल्डरों ने सबसे छोटा विवरण भी क्यों बनाया हालकी इतिहासकारों का दावा है कि प्राचीन लोग इन सुच्म विवरणों को अपनी नगन आखों से नहीं देख सकते थे आखों के कोनों पर मास के छोटे छोटे धब्बे देखिए ये आपको कहीं नहीं दिखेंगे यह अतियंत सुच्म विवरण है जिनहें पूर्णता के लिए उकेरा गया है यदि आप इस साइट पर जाते हैं तो इन पत्तों पर जूम इन करें और आप देख सकते हैं कि कैसे इन पत्तियों पर नसों को अविश्वशनिये रूप से उकेरा गया है क्या इस तरह के विवरणों को मानव हातों से पूर्ण समरूपता में उकेरा जा सकता है या प्राची निर्माता आधुनिक मनिश्यों की तरहां नकाशी के लिए मशीनों का उप्यों कर रहे थे लेकिन सबसे दिल्चस्प सुराग इस प्रिशाल मूर्ती पर नहीं बलकि उनके पैरों के पास रखी इन दो छोटी मूर्तियों पर मिलता है इन दोनों प्रतिमाओं की हातों में कुछ बहुत ही अजीब है वे आधुनिक समय की ड्रिलिंग और पॉलिशिंग उपकरण की तहां दिखते हैं याद रखे हमने होयसलेश्वरा मंदिर में यही उपकरण देखे हैं उन मंदिरों में हम मशीनिंग तकनिक के ठोस प्रमाड देख सकते हैं हमें नकाशियों को हमेशा रहसमय सन्रचनाओं की बगल में क्यों पाते हैं जिने पुरातत्व विदोद्वारा समझाया नहीं जा सकता क्या ये सुराग प्राचीन बिल्डरो द्वारा छोड़े गए थे ताकि हम सच्चाई को समझ सकें यहां एक और नकाशी है जो बड़ी मूर्ती के ठीक सामने रखी गई है हम उसे एक नहीं बलकि दो आजार पकड़े हुई देखते हैं उनके दाहिने हाद पर उपकरण ना कीवल उपकरण के सिर को दिखाता है बलकि आधुनिक समय की आजारों की तरहां लंबा आधार भी दिखाता है आज के नकाशी के आजारों को देखिए सबी आधुनिक मूर्तिकार शीर्ष पर एक टूल बिट के साथ एक लंबे हैंडल का उप्योग करते हैं यह वैसा ही है जैसा हम इस हजार साल पुरानी नकाशी में देखते हैं क्या यह सैयोग है या प्राची निर्माता भी इस विशाल मूर्ति को तराशने के लिए मशीनों का उप्योग कर रहे थे क्या यही कारण है कि प्रतीमा को सभी छोटे छोटे विवरणों के साथ पूरी तरहां से उकेरा गया है लेकिन इस मूर्ति के बारे में कुछ और भी रहस्यमई है समय के साथ सभी चटानों को कुछ नुकसान होता है इससे बचा नहीं जा सकता है लेकिन आप देख सकते हैं कि इस मूर्ति पर किसी भी तरहां का छरण नहीं हुआ है ऐसा लगता है जैसे इसे कल ही बनाया गया हो यह वास्तव में आश्चर रेजनक है क्योंकि पिछले हजार वर्षों से इस प्रतिमा का चहरा हवा के लिए पूरी तरह से खुला है आप कई मील दूर से मूर्ति का चहरा देख सकते हैं जो मंदिर की उचाई से उपर दिखती है लेकिन मूर्ति काफी नहीं दिखती है और आप देख सकते हैं कि मंदिर का बाकी हिस्सा छतिग्रस हो गया है यह कैसे हो सकता है भारती बहुत अंधविश्वासी लोग हैं और वे हर बारा साल में एक बार इकठा होते हैं और इस मूर्ति पर तरहां-तरहां की चीज़े डालते हैं जिसमें गन्य का रस, केसर का पेस्ट, दूध, चंदन पाउडर और अन्य अजीबो गरीब चीज़े सामिल हैं कुछ साल पहले वैग्यानिकों ने इस मिश्णन का परिक्षन किया और पाया कि यह वास्तम में चटानों को मजबूत करता है और इसे खराब होने से बचाता है अब सवाल यह है कि हजारों साल पहले लोगों ने इस जंगरोधी तकनीक का विश्कार कैसे किया पाशान उपचार का यह उन्नत ग्यान आज कैसे एक थार्मिक अनुष्ठान बन गया यह वास्तम में आश्चरे जनक है कि भक्त आम तोर पर मूर्ती के शीर्ष पर सभी मिश्रण प्रसाद डालते हैं यही कारण है कि मूर्ती के शीर्ष पर कोई छरण नहीं दिखता है लेकिन मूर्ती के नीचे छती के निशान दिखाई देते हैं क्योंकि संचारक रोधी यौगिक उसके पैरों को पूरी तरहां से नहीं छूता है यदि पुरातत्व विभाग अंद्विश्वासी भक्तो द्वारा बनाए गए मिश्रण का उप्योग करता है और सभी प्राचीन मंदिरों पर इसका उप्योग करते हैं तो वे इन सभी सनरचनाओं को और अधिक नुकसान से बचा सकते हैं आईए अब एक हजार टन की इस मूटी को पहाडी की चोटी पर ले जाने के रहसे पर वापस चलते हैं पहाडी पर कोई रैंप नहीं है और ये पत्थर की सीड़ियां चड़ने का एक मात्र रास्ता है पहाडी बहुत खड़ी है इन सीड़ियों पर चड़ते समय कुछ लोग बेहोश भी हो जाते हैं आज लोगों को ले जाने के लिए सेवाएं हैं क्योंकि उनके लिए उपर और नीचे चलना बहुत मुश्किल है अगर खुद को उपर खीचना मुश्किल है तो आप 1000 तन की चटान को पहाडी की चोटी पर कैसे खीचेंगे जो जमीन से 400 फीट से अधिक उपर है इतनी बड़ी और विशाल प्रतिमा को इस्थानांत्रित करने का एक मात्र तरीका उन्नत तकनीक से ही संभव है शायद इसी मंदिर में मिली इस रहसमें नकाशी का अधियन करने में ही इस तकनीक का रहस से छिपा हो यह आकरती एक गेंद जैसी वस्तु को पकड़े हुए तिखाई गई है जिसके केंदर में एक बैंड है लेकिन अगर आप कौर से देखें तो गेंद उपरी हाथ या निचली हाथ को नहीं चू रही है बलकि पीछ हवा में तैर रही है आज हमने मैगनेटिक लेविटेशन तकनीक को समझना शुरू ही किया है लेकिन ऐसी नकाशी एक हजार साल पहले कैसे बनी थी इससे भी महत्वपूर बात यह है कि क्या इस मूर्ति को नीचे से पहाड़ी की चोटी तक उठाने के लिए मैगनेटिक लेविटेशन जैसी कुछ उन्नत तकनीक का इस्तिमाल किया गया था तो आप सब क्या सोचते हैं? क्या इस मूर्ति को तराशने के लिए मशीनों का इस्तिमाल किया गया था? इसे इतनी पूर्ता के साथ कैसे उकेरा गया? क्या मैगनेटिक लेविटेशन जैसी उन्नत तकनीक इसे इस्थाना आंत्रित करने में शामिल थी? इतनी बड़ी मूर्ति को पहाड़ी की चोटी पर कैसे उठाया जा सकता था? किर्पया अपने विचार मुझे कमेंट सेक्षिन में बताएं मैं प्रवीन मोवन, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धनियवाद, सब्सक्राइब करना ना भूले और सभी अपडेट्स पाने के लिए घंटी के बटन को भी क्लिक करें किर्पयास वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और मैं आपसे जल्द ही बात करूँगा, बाई!